तो चलो बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो। इसमें कहते हैं एक सैटेलाइट है जिसका मास m है in a circular orbit of radius capital R about the centre of the earth. ठीक है, ये बात याद रखना, आ, मतलब, अ, सर्कुलर ऑर्बिट है, सैटेलाइट का मास m है, सर्कुलर ऑर्बिट है जिसका radius capital R about centre of earth. A meteorites of same mass falling toward the earth collide with satellite completely inelastically. The speed of satellite and meteoroids are same just before the collision. Subsequent motion of the combined body. अब देखो यहाँ पर ये जो है, ये यहाँ पर ये जो है ये ऑर्बिट है, ये रेडियस आर है, ठीक है, और अर्थ का भी आर ही होता है, जनरली हम अर्थ का भी आर ही लेते हैं। तो ये जो सैटेलाइट है वो स्मॉल एम, समझ रहे हो ना, ये इसका मास कैपिटल एम है और ये ऐसे अर्थ के पास चक्कर लगा रहा है, क्योंकि मैं एज्यूम कर लेता हूँ अर्थ के पास। तो यहाँ से देखो अब ये ऐसे चक्कर लगा रहा है, तो इसकी जो वेलोसिटी थी बेसिकली अभी यहाँ इस पॉइंट पर अगर देखो तो इस टॉप पॉइंट पर इसकी वेलोसिटी ऐसे है, इधर को डायरेक्शन में है, इनिशियल वेलोसिटी इधर है, और एक एस्ट्रॉइड्स आया, asteroids of same mass falling toward the earth collide satellite completely inelastically, मतलब एक एस्ट्रॉइड्स आ रहा है, तो चलो मान लेते हैं वो कहीं कहीं से आ रहा है, ऊपर से आ रहा है, इधर से एक एस्ट्रॉइड आ रहा, तो ये एस्ट्रॉइड्स आके सेम मास का है, एस्ट्रॉइड ऑफ सेम मास और सेम स्पीड भी से आके कोलाइड किया। तो जब ये इससे आके कोलाइड किया तो अगर देखोगे तो मोमेंटम तो कंजर्व होगा ना, तो इनिशियल मोमेंटम कितना है, तो इनिशियल मोमेंटम इसका M V minus M V J cap asteroids का और माइनस सैटेलाइट का is equal to minus M V I cap. तो नेट मोमेंटम अगर देखोगे तो इनिशियल नेट मोमेंटम का जो मैग्नीट्यूड आ जाएगा, मॉड आ जाएगा, वो root two times M V आ जाएगा। और फाइनल दोनों साथ साथ मूव रहे हैं तो फाइनल मोमेंटम भी टू एम वी डैश ही होना चाहिए, ठीक है। मैग्नीट्यूड में मास टू एम वेलोसिटी भी, इनिशियल और फाइनल मोमेंटम आपस में इक्वल होगा, तो root two M V is equal to two M V J cap V dash. तो एम ने एम को काट दिया, इसका मतलब ये हुआ रूट टू भी ऊपर नीचे रूट टू से मल्टीप्लाई कर दिए, टू और रूट टू से मल्टीप्लाई कर दिए, तो ये टू रूट टू कट गया, मतलब फाइनली जो स्पीड आ गया मैग्नीट्यूड में वो वी डैश। तो वी डैश की वैल्यू ये आ जाएगी V by root two, V by root two कितना होता है zero point seven V orbital velocity का। ये क्या है, ये नई स्पीड है। देखो तो अगर ये नई स्पीड है तो पहले वाली जो है अब ये नया स्पीड आ गया, जो कि जो इनिशियल स्पीड था वो इनिशियल स्पीड था वो भी था, तो वी डैश जो है वो V dash that is less than भी आया, एक्चुअली स्पीड से भी आया, तो सेम ऑर्बिट में तो कभी नहीं चलेगा, तो ये बात बिल्कुल गलत है, ठीक है। अब in a circular orbit of different radius, अब देखो यहाँ पर तुम देखोगे अब डिफरेंट रेडियस के सर्कुलर ऑर्बिट में चलेगा, ये बात कैसे बताया जा सकता है? तो ये बात तभी बताया जा सकता है जब उस ऑर्बिट की ऑर्बिटल वेलोसिटी पता हो, तो ये बात तो पता ही नहीं है। और वैसे भी देखो नेट मोमेंटम अगर तुम मोमेंटम कंजर्वेशन से देखोगे तो इस पर एक ही फोर्स लग रहा था, नेट मोमेंटम पहला वाला मोमेंटम इधर था और दूसरा वाला मोमेंटम इधर था, तो इनका जो नेट मोमेंटम आ रहा है, इनिशियली जो नेट मोमेंटम आ रहा है वो इधर आ रहा है, और जो नेट फोर्स लग रहा है इस पार्टिकल पे, जो नेट फोर्स लग रहा है आ, इन पे जो नेट नेट मोमेंटम इनिशियली इधर आ रहा है, जो कि नेट फोर्स इस लाइन में लग रहा है, जो ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन है देख रहे हो, जो ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन है वो इस लाइन में लग रहा है भाई, तो ये जो फोर्स है इस लाइन में लग रहा है, और फोर्स से जो वेलोसिटी है नेट मोमेंटम है वो थीटा डिग्री पे है, तो कभी भी सर्कुलर मोशन में तो चलेगा नहीं, तो ये बात बिल्कुल गलत है, ठीक है। अब स्केप करेगा या इलिप्टिकल पाथ में चलेगा, यही दो बच गए। स्केप कैसे करेगा, देखो अगर ये वाली जो स्पीड भी डैश ग्रेटर देन है स्केप वेलोसिटी से, स्केप वेलोसिटी कितनी होती है भाई, तो स्केप वेलोसिटी अगर कोई सेटेलाइट चक्कर लगा रहा है तो उसकी ऑर्बिटल जो उसकी ऑर्बिटल वेलोसिटी होती है वो root two times escape velocity की होती है, तो इतना तो नहीं है, तो रूट टू टाइम्स आर ये वाली जो स्केप वेलोसिटी है, ऑर्बिटल वेलोसिटी जब रूट टू टाइम्स होगी तब तो स्केप कर जाएगा, तो ये तो रूट टू टाइम्स से कम है, तो स्केप तो करेगा नहीं, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि वो इलिप्टिकल पाथ में घूमेगा। क्यों इलिप्टिकल पाथ में घूमेगा? क्योंकि इसकी जो वी डैश है वो लेस देन है स्केप वेलोसिटी से, और वी डैश ग्रेटर देन है ऑर्बिटल वेलोसिटी वी से, मतलब V dash is less than V dash और root two times escape velocity जो है इसकी ऑर्बिटल वेलोसिटी ये इसके वेलोसिटी से कम है। तो ये यहाँ पर जो है आ, कोई भी अगर देखो कोई भी अगर ऑर्बिटल वेलोसिटी जो होती है वो G M upon G M upon R under root होती है, और इसके वेलोसिटी जो होती है वो root two G M G M root two G M over R होती है, तो ये रूट टू ऑर्बिटल वेलोसिटी आ गया। तो स्केप वेलोसिटी से जो स्केप वेलोसिटी है रूट टू ऑर्बिटल वेलोसिटी इसके इक्वल है, तो ये कंडीशन है। तो कुल मिला के बहुत ज़्यादा इसको अच्छे से मैं समझाया हूँ, तो कुल मिला के वो इलिप्टिकल पाथ में ही चलेगा। और यहाँ पर मैं मान लिया हूँ कि सैटेलाइट अर्थ के बहुत पास है, ठीक है, that is radius of earth. तो यहाँ से आई होप कि ये डाउट दोनों तरह से आपको क्लियर हो गया होगा, लॉजिकली और mathematically. Thanks for watching this video.